जय हिंद दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं आईपीएल के बारे में। तो दोस्तों इस लीग का मैच नंबर 27 होने वाला है, जो कि पंजाब वर्सेस बेंगलोर के बीच में खेला जाएगा कल दोपहर साढ़े तीन बजे। तो दोस्तों कल का मुकाबला, मतलब दो मुकाबले कल होने वाले हैं। पहला मुकाबला साढ़े तीन बजे होगा और साढ़े सात बजे वाली जो मुकाबला है उसकी भी वीडियो थोड़ी देर में अपलोड हो जाएगी, तो उसे भी देख लीजिएगा। इस वीडियो में आपको क्या मिलने वाला है दोस्तों, इस वीडियो में आपको पाँच टीम की कॉम्बिनेशन मिलेगी, जिसकी मदद से आप हंड्रेड परसेंट विनिंग कर सकते हैं हेड टू हेड, एसएल और जीएल। उसके साथ में दोस्तों match detail, pitch report, player analysis, कौन से प्लेयर इस मैच में चलेंगे, कौन से प्लेयर फ्लॉप रहेंगे, किन को रखना है, किन को कप्तान बनाना है, सारा कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों अगर आप इस मैच में जीतना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा ही फॉलो करें, हर एक पार्ट को अच्छे से देखें, अच्छे से समझें क्या रिपोर्ट है, क्या एनालिसिस है, उसके बाद ही अपना टीम लगाएं, आप इजीली विन कर जाएंगे। तो वन बाय वन आपको सारी बातें बताते हैं और कौन इस मैच को जीतेगा वो भी बताएंगे। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट अगर आप जीतना चाहते हैं fantasy ऐपों में। तो चलते हैं वन बाय वन आपको सारी बातें बताते हैं। उससे पहले अगर हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए तो SUBSCRIBE कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पे एक गिव अवे चल रहा है, हर मैच में गिव अवे होता है। तो इस गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। कमेंट में क्या करना है कि कौन सी टीम जीतेगी, मतलब कौन सी टीम जीतेगी ये आपको कमेंट करना है। मतलब कौन से प्लेयर, सॉरी दोस्तों कौन सी टीम जीतेगी नहीं, मतलब कौन से प्लेयर इस मैच में ग्रैंड प्लेयर रहने वाले हैं, मतलब जिसका Dream11 का पॉइंट सबसे ज़्यादा हो वो कौन से प्लेयर होंगे, उसके नाम को आपको यहाँ पे मेंशन करना है नीचे। साथ में उसके साथ में अपना फ़ोन पे नंबर भी रख देंगे, ताकि अगर आप जीतते हैं तो आपको वो राशि आपके मोबाइल पे जा सके दोस्तों, तो वो कर लीजिएगा। अब चलते हैं, पहले यहाँ पे पिच रिपोर्ट बताते हैं। तो दोस्तों ये पिच रिपोर्ट बताता हूँ। ये जो मैच है वो मोहाली में खेला जाएगा, जो कि पंजाब, पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन का है, बिंद्रा स्टेडियम नाम है। यहाँ पे जो पिच है वो बैलेंस बिहेव करती है, एवरेज स्कोर 148 के आसपास रहेगा, लेकिन हर मैच में देख पा रहे होंगे कि स्कोर अच्छा खासा बन रहा है। एक कल के मैच में ही सिर्फ ख़राब हुआ है, नहीं तो बाकी सारे मैच में अच्छे हो रहे हैं। तो यहाँ पे आपको स्कोर 170 160 के आसपास देखने को मिलेगा, उससे ज़्यादा भी बन सकते हैं। हालांकि दोनों ही टीमों में विकेट्स गिरेंगे, लेकिन दोनों ही टीमों में तगड़े बैट्समैन हैं, वो भी देख लेंगे, लेकिन विकेट्स गिरेंगे, आपको बॉलर भी अपने टीम में शामिल करना है, परफेक्ट कॉम्बिनेशन बनाना है। आप ये ऐसा कर सकते हैं, सात बैट्समैन और पाँच बॉलर के साथ, जो इसमें से दो ऑलराउंडर होने चाहिए। तो इस तरह के कॉम्बिनेशन आप बना सकते हैं अपनी टीम और आपको फ़ायदा हो सकता है। लाइट रेन होने की संभावना है, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि होगी रेन, लेकिन 10% चांसेस है रेन होने की। तो उसी हिसाब से अपना ओपनर बल्लेबाजों को ज़्यादा रखने का कोशिश करेंगे। टेम्परेचर 22 के आसपास आपको देखने को मिल सकती है। तो ये पूरी पिच की कहानी थी। इसी पिच में आपको अगर बताएं तो स्पिनर्स को यहाँ पे मदद है वो 30% का है और पेसर्स को मदद यहाँ पे 70% का है। तो जो विकेट्स गिरेंगे वो 70% पेसर्स ले जाएंगे, वो भी आपके पास एक ऑप्शन है। हालांकि स्पिनर्स भी 2-3 विकेट ले सकते हैं, तो स्पिनर्स को भी नज़रअंदाज नहीं करना है।
अब चलते हैं दोस्तों टीम कंपैरिजन बताते हैं कि कौन सी टीम इस मैच को जीत सकती है। तो दोस्तों दोनों ही टीमों की रिसेंट के पाँच मैचों की फॉर्म निकाले तो रिसेंट में पाँच मुकाबले में जो पंजाब की टीम है वो तीन मुकाबले जीती है और दो मुकाबले लॉस की है। और वही बात करें रॉयल चैलेंजर बैंगलोर की टीम तो पाँच मुकाबले में ये तीन मुकाबले लॉस की है, दो मुकाबले विन की है। ये इसी आईपीएल का भी लेखा जोखा है, पाँच पाँच मुकाबले दोनों ही टीम ने खेले हैं और तीन और दो मुकाबले जीते हैं। तो यहाँ पर तो थोड़ा सा पलड़ा यहाँ पे पंजाब की भारी हो गई। और बात करें तो जीतने की चांसेस 52 परसेंट जीतने की चांसेस यहाँ पे पंजाब की है और 48 परसेंट चांसेस जीतने की आरसीबी की है। तो आप भी सोच रहे होंगे कि क्यों आरसीबी तो बहुत तगड़ी टीम है, ऐसा क्यों? तो ये आपको रिकॉर्ड्स में बताऊँ तो एक रिकॉर्ड ये है कि रिसेंट के पाँच मुकाबले जो आईपीएल में अभी तक खेले गए हैं पंजाब और आरसीबी के बीच में, चार मुकाबले पंजाब ने जीते हैं और एक मुकाबला मात्र आरसीबी ने जीते हैं। तो यहाँ जब आए आपस में भिड़ते हैं तो आरसीबी के सामने धाराशाही हो जाती है आरसीबी, मतलब पंजाब की टीम आ, आ, के सामने आरसीबी की टीम धाराशाही हो जाती है। तो वो भी ध्यान में रखते हुए मैं यहाँ पे परसेंटेज ज़्यादा रखा हूँ विनिंग का पंजाब के लिए। लेकिन दोस्तों इस मैच में कुछ इंटरेस्टिंग होने वाला है और आरसीबी इस मैच को जीतेगी, प्रिडिक्शन इसके तरफ से है आज मेरा। तो प्रिडिक्शन की तरफ आप इस दाव खेल सकते हैं और आरसीबी की तरफ इस मैच को आरसीबी जीत सकता है। तो ये दो कंपेरिजन मैंने बता दिया आपको, टीम कंपेरिजन और टीम कंपेरिजन और साथ में आपको पिच एनालिसिस और यहाँ पे आपको स्टेडियम एनालिसिस बता दिया। अब चलते हैं प्लेयर एनालिसिस बता दें कि कौन से प्लेयर चल सकते हैं। इसके बाद में मैं आपको पांच टीम दिखाऊंगा। तो कौन टीम चल रहे हैं और कौन टीम बहुत ही अच्छे हैं। तो टॉप के यहाँ पे देख पा रहे हैं Glenn Maxwell, Virat Kohli, Faf du Plessis, Sam Curran, Mohammed Siraj और एस धवन और ए सिंह, ये सारे टॉप क्लास प्लेयर हैं अभी और अभी टॉप में चल रहे हैं। तो टॉप में चलते हुए ये प्लेयर्स अभी मतलब अभी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रहे हैं। सभी टीमों में होने की चांसेस इनकी यहाँ पे बा, बात करें तो 70 से 80 परसेंट चांसेस है कि हर टीम में आपके होने वाले हैं ये प्लेयर्स, तो वो ध्यान में रखते हुए आप रखेंगे। अब चलते हैं इनका पॉइंट्स दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे पॉइंट की बात करें तो ये रिसेंट के पाँच मुकाबले की पॉइंट्स है। तो रिसेंट के पाँच मुकाबले की पॉइंट है ये, तो आप देख लेंगे ये रिसेंट के पाँच मुकाबले की पॉइंट है। तो यहाँ पे मैं बताऊँ, एक सेकंड दोस्तों, कॉल्स आ रहे हैं, एक सेकंड। हाँ दोस्तों, तो यहाँ पर पांच मुकाबले हैं जो रिसेंट के अभी पांच मुकाबले खेले हैं, उसका मैं यहाँ पे पॉइंट्स बता रहा हूँ, Dream11 पॉइंट्स। तो दोस्तों मैक्सवेल की बात करें तो रिसेंट के दो मुकाबले मतलब पिछले दो मुकाबले में नहीं चले थे, लेकिन तीन मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं और पिछला मुकाबले में तो आपने भी देखा होगा बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस दिए हैं, लेकिन इस मुकाबले में फ्लॉप रहेंगे। अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो मिनी जीएल में और एसएल में आप ट्राई कर सकते हैं, हेड टू हेड में भी ट्राई कर सकते हैं इनको कप्तान और वाइस कप्तान, लेकिन मुझे लगता है इस मैच में ये फ्लॉप रहने वाले हैं। विराट कोहली इस मैच में चल सकते हैं, हालांकि एक या दो मुकाबले में ये चले हैं, यहाँ पे देख पा रहे होंगे तीन मुकाबले में चले हैं दोस्तों, दो मुकाबले में लॉस रहे हैं। तो इस मुकाबले में मुझे लगता है कि ये पचास के ऊपर रन बना सकते हैं, तो इनको आप कप्तान ट्राई कर सकते हैं हेड टू हेड एसएल और जीएल में भी दोस्तों।
फाफ डुप्लेसिस रेगुलर चलते हैं, एक ही मैच में ये नहीं चले हैं और बाकी हर एक मैच में ये चले हैं, एक मैच में और में नहीं चले हैं, लेकिन चलते हैं, रेगुलर चलते हैं। ये भी इस मैच में कुछ रन्स तो बनाएंगे लेकिन जल्दी आउट होने की संभावना इनकी भी है, तो इनको भी आप ट्राई नहीं करेंगे ग्रैंड लीग में कप्तान और वाइस कप्तान। हालांकि दोस्तों इनको ट्राई कर सकते हैं आप मिनी जीएल में और हेड टू हेड में। सैम करन की बात करें तो सैम करन एक मैच में फ्लॉप रहे हैं, बाकी रेगुलर परफॉर्मेंस दे रहे हैं, विकेट्स भी ले रहे हैं और रन्स भी बना रहे हैं। तो सैम करन को अपने टीम में शामिल करना है, कप्तान भी बना सकते हैं मिनी जीएल में और ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हैं। ये एक विकेट तो जरूर निकाल कर देंगे इस मैच में और कुछ रन्स भी बना सकते हैं। मोहम्मद सिराज इस मैच में फ्लॉप रहने वाले हैं, तो इनको कप्तान नहीं बनाइएगा और ना ही वाइस कप्तान बनाइएगा। हालांकि एज यूजुअल खिला सकते हैं, एक विकेट ले सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ज़्यादातर ये फ्लॉप ही रहने वाले हैं। शिखर धवन कुछ रन्स बना देंगे आपके लिए, तीस चालीस पचास रन बना सकते हैं, तो इनको आप ट्राई कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों ग्रैंड लीग में इनको कप्तान आप बना सकते हैं। यहाँ पे देख पा रहे हो रेगुलर चल रहे हैं, लेकिन पिछला मुकाबले में ये फ्लॉप रहे हैं, तो इस मुकाबले में कुछ रन्स बनाकर दे सकते हैं आपको। ए सिंह की बात करें तो ये रेगुलर विकेट्स लेते हैं, हर मैच में विकेट लेते हैं। इस मैच में दो विकेट लेने की संभावना इनकी है, तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। एस रजा को आप आर रजा की बात करें, एस रजा तो एक मुकाबले में बहुत ही बेहतरीन चले हैं, बाकी हर मैच में फ्लॉप रहते हैं, जिनको कप्तान और वाइस कप्तान नहीं बनाना है और इस मैच में भी ये फ्लॉप रहने वाले हैं। अगर रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं अपने टीम में। जय शर्मा को ट्राई कर सकते हैं आप वाइस कप्तान दोस्तों, ग्रैंड लीग में रिस्की प्लेयर है, बहुत ही रिस्की यहाँ पे प्लेयर हो सकते हैं। हालांकि इसको इसलिए मैंने बोल रहा हूँ कि ये बहुत ही पहले बैटिंग करने आते हैं, तो इनका चांसेस बढ़ जाता है रन बनाने का, तो अगर गलती से रन बना देते तो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं। तो वाइस कप्तान आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं इनको। रबाड़ा की बात करें दोस्तों, दो मुकाबले में इनको विकेट नहीं मिला है और तीन मुकाबले में ये एक दो विकेट निकाल कर दे रहे हैं। हालांकि ये कुछ मैचेस नहीं खेले थे, एक सेकेंड, यहाँ पे दो ही मुकाबले खेले हैं और दो मुकाबले में ये विकेट्स निकाल कर दिए हैं दोनों ही मुकाबलों में दोस्तों। इस मुकाबले में मुझे लगता है कप्तान की भूमिका में रहेंगे और दो विकेट निकाल कर दे सकते हैं। हालांकि चांसेस बहुत ही कम है क्योंकि अर्शदीप सिंह और रबाड़ा दोनों ही के ऊपर रहने वाला ये मैच, क्योंकि अपोनेंट पे बहुत ही बड़ी बड़ी हस्तियाँ हैं। अगर वो आरसीबी की टीम फ्लॉप होती तो ये दोनों बहुत ही अच्छा विकेट निकाल कर दे सकते हैं। एम शॉट की बात करें, ये ऑलराउंडर है जो कि अच्छे फॉर्म में है, लेकिन उतना खासा अच्छा परफॉर्मेंस दे नहीं पाए हैं अभी तक आईपीएल में। इस मैच में मुझे लगता है कुछ रन्स बनाएंगे तो अच्छे जल्दी बैटिंग करने आते हैं तो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं, वाइस कप्तान भी बना सकते हैं ग्रैंड लीग में। दिनेश कार्तिक को फ्लॉप रहेंगे इस मैच में भी। आपको असरंगा की बात करें तो एक दो विकेट निकाल कर दे सकते हैं ये, तो इनको कप्तान नहीं बनाना है आपको, एज यूजुअल ट्राई कर सकते हैं। हर्षल पटेल भी विकेट नहीं लेने वाले इस मैच में, एक विकेट ले सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है मोस्ट प्रोबेबली ये विकेट नहीं लेंगे, तो इनको भी आपको अपनी टीम में शामिल नहीं करना है। परनवेल की बात करें, इस मैच में खेलेंगे तो दो विकेट या एक विकेट निकाल कर देंगे, तो इनको ट्राई कर सकते हैं आप, कप्तान नहीं ट्राई करना है, एज यूजुअल रख लेना है। पी सिंह अगर खेलते हैं तो कुछ रन्स बनाएंगे, अभी संभावना कम है, अगर खेलते हैं तो मैं आपको बता दूंगा टेलीग्राम पे एक टीम में मैंने इनको रखा भी है, अगर खेलेंगे तो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं इस मैच में।
एस खान को आपको नहीं रखना है, एस खान यहाँ पे आपके लिए अच्छे प्लेयर नहीं है इस मैच के लिए। और आपको बात करें तो दोस्तों वी विजय, विजय कुमार, तो विजय कुमार की बात करें तो इनको आप अपने टीम में शामिल कर सकते हैं, तो इनको शामिल कर सकते हैं आप, ये विकेट भी ले सकते हैं और रिस्की और बहुत ही यहाँ पे बेहतरीन प्लेयर हो सकते हैं इस मैच के लिए। आपको अगर एक या दो विकेट निकाल कर दिए तो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं, तो इनको ट्राई कर सकते हैं आप दोस्तों, लेकिन एक ही टीम में ट्राई करिएगा ग्रैंड लीग में। एम लोमर अगर इस मैच में खेलते हैं तो इन रन बना सकते हैं, लेकिन कप्तान और वाइस कप्तान नहीं रखना है आपको। साथ में चहर की बात करें तो एक विकेट निकाल कर दे सकते हैं, इनको भी ट्राई कर सकते हैं एक दो में टीमों में। हरबर की बात करें बरार की, तो ये भी खेलेंगे तो एक विकेट निकाल कर दे सकते हैं, हालांकि कप्तान और वाइस कप्तान नहीं बनाना है। और एस अहमद फ्लॉप रहने वाले हैं, अगर ट्राई करना चाहते हो कर सकते हैं। प्रभु देसाई की बात करें तो ये इंपैक्ट प्लेयर में रहेंगे, फ्लॉप ही रहेंगे, तो इनको भी नहीं रखना है। तो ये सारे प्लेयर्स थे, आपको मैंने बता दिया है एनालिसिस, कौन से प्लेयर अच्छे हैं, किनको रखना है किनको नहीं रखना है। अब चलते हैं पांच टीम की कॉम्बिनेशन आपको दिखा देते हैं, कौन सी पांच टीम आपको खिलानी है और कौन सी टीम यहाँ पे आपके लिए बेहतरीन हो सकती है। तो चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे पाँच टीम आपको दिखा देते हैं जो मैंने बना कर रखा है। तो दोस्तों ये पहला टीम है जिसको मैंने हेड टू हेड के लिए बनाया है। इस टीम में देख पा रहे हैं मैंने विराट कोहली को कप्तान और वाइस कप्तान देख पा रहे होंगे मैंने सैम करन को रखा है। अगर चेंज करना चाहेंगे तो आप धवन को भी ट्राई कर सकते हैं या सेम टीम से जा सकते हैं। इस टीम में यहाँ पे मैंने हर्षल पटेल को रखा है, अगर चेंज करके आप यहाँ पे अक्षदीप सिंह को रखना चाहते हैं तो वो भी आपके लिए बेहतरीन ऑप्शन हो सकते हैं। ये पहला टीम थी, आपको हेड टू हेड में लगा लेनी है। साथ में उसको जीएल में ट्राई करना चाहेंगे तो जीएल में भी कर सकते हैं। ये मेरी दूसरी टीम है, मिनी जीएल के लिए मैंने रखा है। इस टीम में देख पा रहे हैं मैंने फाफ डुप्लेसिस को वाइस कप्तान और कप्तान देख पा रहे हैं कि एम शॉर्ट्स को रखा है। चेंजेस आपके ऊपर है, कर सकते हैं या सेम टीम से जा सकते हैं। ये मेरी मिनी जीएल की टीम है, अगर यहाँ पे कोई फ्लॉप भी होते हैं कप्तान और वाइस कप्तान तो आप कवर कर पाएंगे कि तीन चार पाँच ही लीग में रहते हैं आपके अपोनेंट, वो भी आपके लिए आ, असर कर सकते हैं। अब चलते हैं दोस्तों तीन कॉम्बिनेशन और दिखाते हैं जो कि रिस्की कॉम्बिनेशन ग्रैंड लीग के लिए है। दोस्तों मैंने बताया कि मैक्सवेल इस मैच में फ्लॉप रहने वाला है, अगर एक विकेट भी ले सकते हैं या कुछ रन बना भी दिए तो आपके लिए फ़ायदेमंद हो जाएंगे ग्रैंड लीग में। और कप्तान यहाँ पे मैंने अक्षदीप को रखा है। इस टीम में मैंने थोड़ा बॉलर्स को फोकस किया है और बॉलर्स यहाँ पे ज़्यादा हैं। अगर कुछ चेंजेस होती है तो मैं आपको अपडेट टेलीग्राम पे कर दूंगा। हालांकि दोस्तों इस टीम में विराट कोहली नहीं है और यहाँ पे पी सिंह को मैंने रखा। अगर पी सिंह नहीं खेलेंगे तो कोई बात नहीं है, जे सिंह को आप रख लीजिएगा, मतलब आ, जे शर्मा को रख लीजिएगा। और अगर लोमर को नहीं खिलाना चाहते तो विराट कोहली के साथ में आप जा सकते हैं। हालांकि थोड़ी रिस्की बना दिया मैंने टीम को, लेकिन अगर आप चाहें तो आप जा सकते हैं विराट कोहली के साथ। हालांकि विराट कोहली इस मैच में चलेंगे, ये फिक्स है। ये मेरी चौथी टीम है। ये मेरी वाइस कप्तान यहाँ पे देख पा रहे हैं हसरंगा है और कप्तान मैंने रबाड़ा को रखा है। अपने मैंने बताया था कि हसरंगा इस मैच में विकेट एक या दो लेंगे और आपको इनको ज़्यादा वैल्यू नहीं देना है, लेकिन मैंने यहाँ पे वाइस कप्तान बना दिया है। क्यों बनाया है? क्योंकि बहुत ही रिस्की है, बहुत ही कम लोग इनको अपने टीम में शामिल करेंगे और ये गलती से भी दो विकेट लेते हैं तो आपके लिए फ़ायदेमंद हो जाएंगे। अगर आप उतना रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सैम करन, फिर साथ में यहाँ पर आपके पास चहर भी ऑप्शन में है, या फिर आप अगर देख लेंगे अपने हिसाब से अगर चेंजेस करना चाहते हो तो कर सकते हैं।
ये मेरी आखिरी टीम जो कि बहुत ही ज़्यादा रिस्की टीम है, जहाँ पर मैंने बताया था कि जय शर्मा अगर जल्दी बैटिंग करने आते हैं तो कुछ रन बना सकते हैं, वाइस कप्तान है और कप्तान मैंने विजया को, बहुत ही कम लोग रेयर केस में इनको रखने वाले हैं। अगर ये दो विकेट गलती से ले लेते हैं तो आपके लिए बहुत ही चार चांद लगा देंगे और ईजिली विन करवा देंगे। आपके पास टॉप बैट्समैन है तो भी है, यहाँ पे भी हैं और यहाँ पे कुछ रिस्की प्लेयर्स भी हैं। तो अगर चेंजेस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं या फिर सेम टीम से जा सकते हैं। तो पाँच कॉम्बिनेशन मैंने बताई है, पाँचों कॉम्बिनेशनों को आपको लगा लेना। इनकेस इनमें से कोई चेंजेस होती है तो आपको अपडेट टेलीग्राम पर मिल जाएगी। और दोस्तों वीडियो में आपको बताया था मैंने गिव अवे चल रहा है, गिव अवे में पार्टिसिपेट जरूर करेंगे अगर आपको एक्स्ट्रा इनकम चाहिए तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।